हमारी चैनल में आपका बोधबोध स्वागत है सबीको मेरा नमस्कार राधी राधी जैसा आपको पताए कि मोहिनी एकादसी आ रही है तो हमें अपने लड्डू कोपाल का मोहिनी एकादसी का कैसे जिंगार करना यह मैं आपको बताती हूँ तो यह देखिए मेरा लेहंगा ल रहा है अब पैनाएंगे एक गले का सेट लेकी सबसे यह सबसे पहले में एक सेट गली से लगावा पैना रही हूँ पहली है इसके बाद मैं इससे थोड़ा लॉंग उडLaughी यह देखिए यह पहलेने एक सबसे ज़ादा लॉंग सेट पहलए हम oxygen मुहिन एकादसी मुहिन एकादसी के बारे में आपको पता है कि हमें कितना सुन्दर सिंगार करना है उसी तरीके से मैं सिंगार कर रही हूं यहां मैं कानों के पहना रही हूं यह देखिए यहां पे दोनों कानों में पेना दी हैं मैंने लड्डू को पाल को तो आप भी मुईनिय का दसी पर इस तरीके से सिंगार करें अपनी लड्डू को पाल का यहां मैंने बिंदी लगा दिये लड़वपाल के यह देख़िए, आपके जित्ति बड़े लड़वपाल हैं, उस रसाब से आप बिंदी लगाएं, मैंने अपने इसाब से लिगाएं, यह देखिए यहां पर, अब मैं यहां पर ले रही हूं नक जो मैं दोनों गालों पर थोड़ी पर चुपाँँगे लड अब मैं बाल लगा रही हूं लड्डू को पाल के देखे मैं राधरानी के ही बाल लगा रही हूं यहां देखे किता सुन्दर रूप आता जा रहा है अब मैं लगाऊंगे इनकी बालों में टीका टीका भी हम बोई वाला लगाएंगे जो हम राधरानी के लगाती है क्योंकि म मोहिन एक औरसे के लिए दो मोहीन ही रूप होना चाहिए मन भावन बहुत ती प्यारा सुन्दर रूप यहां देखिए यहां हमने ठीका लगा दिया है अग्या देखिए अब मैं नत पहना रहे हूं इनको और यहां पर हमने नत पहना दिय कि ए तरीके से और नत के ऊपर एक नक्सेट करेंगे यह देखिए यह यह मैंने एक नक्सेट कर दिया नत के ऊपर इस तरीके से आप भी इस तरीके से पैनाएं यह देखिए हमाई लड्डू कोपाल पर एकदम मोईने जैसा रूप आ रहा है यहाँ पर अब हम इनके एक चोटी ओल लगाएंगे पीछे बाल लगाएं लेकिन हमें एक चोटी गजरा लगाके भी लगानी है यह देखिए मैं यहाँ पर एक लंबी चोटी लेटी है अब मैं इसमें गजरा लगा रही हूं जिसको मैं पीछे से आगे डालकर सेट करूंगे पहले मैं गजरा लगा लेती हूं यह देखिए इस तरीके से हमें गजरा लगाना है यह देखिए मैंने इस तरीके से सेट कर दिया यह देखिए अब हम लगाएंगे इनके चंद्र का मैंने य आपके पास जो भी हो कि देखिए इस तरीके से यहां पर में इनको डुपट्टा उड़ा दूगी कि देखिए कि इस तरीके से अब आप में आपको हाइलाइट करके दिखा रही है यह देखिए मोहिनी एकादसी के लिए सिंगार में त्यार है कैसे लग रहा है मोहिनी के रूप में यहां पर मैं कमैंड बॉक्स में जरूर बताईएगा वीडियो आपको पसंत आए तो प्लीज चैनल को सस्कार केजिएगा और मेरी वीडियो को लाइक से रवस्त कीजिएगा यह देखिए लड़ोपल का मोहिनी रूप यह देखिए इस तरीके से यह देखिए आप जैसे चाए वैसे लड़ोपल के सिंगार कर सकते हैं लेकिन मोहिनी रूप में सिंगार ऐसे होता है वो मैंने आपको बता दिया है आपको वीडियो पसंद आए तो चैनल को सस्क्राइब करें आपक वी को राधे राधे